Hello everyone, welcome to my channel. You're watching English Study with Shweta Chauhan. एक बार एक आदमी कहीं जा रहा था। रास्ते में एक जगह उसे एक हाथी दिखाई दिया। उसने एक बात पर गौर किया कि वो हाथी एक छोटी सी कमज़ोर पतली रस्सी से बंधा हुआ था। उसे ये देखकर आश्चर्य हुआ कि कैसे इतना बड़ा जानवर एक कमज़ोर रस्सी के सहारे बंधा हुआ रह सकता है, क्योंकि वहाँ ना तो कोई जंजीर थी ना ही कोई पिंजरा, और वो हाथी चाहे तो एक झटके में इस बंधन से मुक्त हो सकता है, लेकिन वह ऐसा नहीं कर रहा। क्या कारण है इसका? उसने वहाँ एक हाथी का मास्टर देखा। उसने मास्टर से पूछा, हाथी क्यों इस कमज़ोर रस्सी से बंधा हुआ खड़ा है और भागने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं करता, जबकि वो एक झटके में ऐसा कर सकता है? हाथी के मास्टर ने जवाब दिया, जब ये हाथी बहुत छोटा था तब मैं इसी रस्सी के सहारे इसे बांधा करता था। तब ये रस्सी इतनी मजबूत थी कि इसको मजबूती से पकड़े रहती थी और यह रस्सी तोड़कर नहीं भाग पाता था। इसने रस्सी को तोड़ने के लिए बहुत प्रयास किया, लेकिन इसका हर प्रयास विफल रहा। धीरे धीरे ये बड़ा होता गया। इसे अभी भी लगता है कि इस रस्सी से आज़ाद होना इसके बस की बात नहीं है। इसने रस्सी को तोड़ने का प्रयास नहीं किया। आज यह एक वयस्क बलवान हाथी है, लेकिन इसने रस्सी से हार मान ली है। आदमी यह सुनकर हैरान था। यह जानवर किसी भी समय रस्सी को तोड़कर अपने बंधन से मुक्त हो सकता है, लेकिन उसने मान लिया है कि वह ऐसा नहीं कर सकता, इसीलिए उसी कमज़ोर रस्सी के सहारे बंधन में है जिससे वह बचपन से बंधता आया है। चाहे दुनिया कितनी भी कोशिश करे तुम्हें रोकने की, तुम हार मत मानो, निरंतर प्रयास करते रहो। अपने आप में भरोसा रखो कि तुम सफल ज़रूर होगे। यही आपकी सफलता का पहला कदम है। एक बार एक आदमी कहीं जा रहा था। एक बार की इंग्लिश होती है वंस, ठीक है, वंस। एक आदमी कहीं जा रहा था, वाक्य के अंत में है रहा था, तो ये Sentence हुआ हमारा पास्ट कॉन्टिन्यूअस का, ठीक है।
सब्जेक्ट है एक आदमी यानी अ मैन। सिंगुलर सब्जेक्ट है, एक आदमी है, एक वचन है, तो हम इसके साथ वॉज का यूज करेंगे। A man was going somewhere, जा रहा था। जाने की इंग्लिश होती है गो, ठीक है, और पास्ट कॉन्टिन्यूस Tense में हम Verb के साथ आईएनजी का प्रयोग करते हैं। So a man was going somewhere, somewhere यानी कहीं। रास्ते में, ऑन the way, उसे एक हाथी दिखाई दिया। He saw an elephant, उसे एक हाथी दिखाई दिया। वाक्य है पास्ट इंडेफिनिट का, ठीक है, और सब्जेक्ट क्या है? उसे यानी ही। दिखाई दिया, दिखाई देना की इंग्लिश होती है सी, और हम पास्ट इंडेफिनिट में सेकंड फॉर्म लगाएंगे तो हो जाएगी saw. He saw an elephant. उसने एक बात पर गौर किया। अगेन Sentence है पास्ट इंडेफिनिट का। उसने यानी ही, फिर है गौर करना, ये हमारी Verb है। इसको हम इंग्लिश में या तो बोलेंगे ऑब्जर्व या फिर नोटिस, ठीक है। He noticed one thing, notice गौर किया, लेकिन पास्ट इंडेफिनिट में हम सेकेंड फॉर्म लगाएंगे तो ये हो जाएगी noticed. He noticed one thing, उसने एक बात पर गौर किया कि दैट हाथी एक छोटी सी कमजोर पतली रस्सी से बंधा हुआ था। The elephant was tied by small weak thin rope, ठीक है, टाइड यानी बंधा हुआ था, स्मॉल यानी छोटी सी, वीक यानी कमज़ोर और थिन यानी पतली, और रस्सी को हम इंग्लिश में रोप कहते हैं। The elephant was tied by a small weak thin rope. उसे यह देखकर आश्चर्य हुआ। सब्जेक्ट है he. He was surprised to see. Surprise to see यानी देखकर आश्चर्य हुआ कि कैसे इतना बड़ा जानवर, that how such a large animal could remain tied with a weak rope, कि कैसे इतना बड़ा जानवर एक कमज़ोर रस्सी के सहारे बंधा हुआ रह सकता है, ठीक है, बंधा हुआ रह सकता है, रिमेन, रिमेन टाइड मतलब बंधा हुआ रहना। How such a large animal, कैसे इतना बड़ा जानवर could remain tied, कैसे बंधा हुआ रह सकता है विद अ वीक रोप, एक कमज़ोर रस्सी के सहारे, ठीक है। How such a large animal could remain tied with a weak rope.
क्योंकि, क्योंकि की इंग्लिश होती है because. वहाँ ना तो कोई जंजीर थी ना ही कोई पिंजरा। ठीक है, जब भी ऐसा Sentence आए ना तो, ठीक है, ना तो कोई जंजीर थी ना ही कोई पिंजरा, तो हम नाइदर और नॉर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, वहाँ यानी there, there was neither a chain, chain यानी जंजीर, there was neither a chain nor a cage. वहाँ ना तो एक जंजीर थी और ना ही कोई पिंजरा। नाइदर यानी ना तो और नॉर यानी ना ही। वहाँ ना तो कोई जंजीर थी ना ही कोई पिंजरा। और एंड वो हाथी चाहे तो एक झटके में इस बंधन से मुक्त हो सकता है। If the elephant wants to, मतलब यदि वो हाथी चाहता है तो, he can get rid of this bondage in one stroke. He can get rid of this bondage यानी वह इस बंधन से मुक्त हो सकता है। गेट रिड ऑफ यानी मुक्त होना। He can get rid of this bondage, bondage यानी बंधन, वो इस बंधन से मुक्त हो सकता है इन वन स्ट्रोक, एक झटके में। ओके, लेकिन वह ऐसा नहीं कर रहा, क्या कारण है इसका? लेकिन यानी बट, वह ऐसा नहीं कर रहा है। Why is he not doing this? ठीक है, ये Sentence है, वह ऐसा क्यों नहीं कर रहा है यानी present continuous. Why is he, he एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो हम उसके साथ इज का प्रयोग करेंगे। Why is he not doing this, वह ऐसा क्यों नहीं कर रहा है, क्या कारण है इसका? What is the reason, reason यानी कारण, वजह। What is the reason, क्या कारण है, क्या वजह है। उसने वहाँ एक हाथी का मास्टर देखा। उसने यानी ही, ये Sentence पास्ट इंडेफिनिट से है, ठीक है। ही, फिर हम लगाएंगे Verb जो कि है देखा। देखा की इंग्लिश होती है सी और सेकंड फॉर्म होगी saw. He saw the master of an elephant there. He saw the master of an elephant. उसने एक हाथी का मास्टर देखा, देयर यानी वहाँ। He saw the master of an elephant there. उसने मास्टर से पूछा। ही, उसने यानी ही, फिर लगाएंगे हम Verb जो कि है पूछना। तो पूछना की इंग्लिश होती है आस्क और सेकंड फॉर्म होगी asked. He asked the master, हाथी क्यों इस कमजोर रस्सी से बंधा हुआ खड़ा है? Why the elephant stands tied to this weak rope.
मतलब why the elephant stands tied, जो हाथी है वो क्यों बंधा खड़ा है। खड़ा होना यानी स्टैंड, टाइड यानी बंधा हुआ, टू this weak रोप यानी इस कमज़ोर रस्सी से। Why the elephant stands tied to this weak rope and भागने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं करता। Does not attempt to run at all. Does not, क्योंकि यहाँ पर वाक्य के अंत में आ रहा है करता है, जिसका अर्थ है ये वाक्य है प्रेजेंट इंडेफिनिट से। Does not attempt to run at all, attempt यानी प्रयास करना, भागने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं करता है, ठीक है। जबकि वाइल वो एक झटके में ऐसा कर सकता है। He can do so in one stroke. सकता है, वाक्य के अंत में आया सकता है तो हम कैन का प्रयोग करेंगे। He can do so, वह ऐसा कर सकता है, इन वन स्ट्रोक, एक झटके में। हाथी के मास्टर ने जवाब दिया। The elephant's master यानी जो हाथी का मास्टर था। The elephant's master replied, ठीक है, जवाब देना को हम इंग्लिश में रिप्लाई कहते हैं। और बात हो रही है पास्ट की, जवाब दिया तो हम रिप्लाई की सेकंड फॉर्म का यूज़ करेंगे। The elephant's master replied, जब व्हेन यह हाथी बहुत छोटा था। This elephant, यह हाथी यानी this elephant was very small, जब यह हाथी बहुत छोटा था तब मैं इसी रस्सी के सहारे इसे बांधा करता था। I tied it, मतलब मैं इसे बांधा करता था, with the help of this rope, इस रस्सी के सहारे या इस रस्सी की मदद से। I tied it with the help of this rope. तब, तब यानी then, यह रस्सी इतनी मजबूत थी कि इसको मजबूती से पकड़े रहती थी। ये रस्सी इतनी मजबूत थी, मजबूत थी यानी अब ये मजबूत नहीं है, हम पास्ट के बारे में बात कर रहे हैं। This rope was so strong, ये रस्सी इतनी मजबूत थी कि दैट इसको मजबूती से पकड़े रहती थी। It used to hold it firmly, firmly यानी अच्छे से, मजबूती से। It used to hold it, hold यानी पकड़ के रखना, ठीक है, पकड़ना। It used to hold it, किसको होल्ड करके रहती थी? एलिफेंट को। तो यहाँ पर जो इट का हम यूज़ कर रहे हैं वो एलिफेंट के लिए कर रहे हैं, ठीक है। It used to hold it firmly.
और यानी एंड। यह रस्सी तोड़कर नहीं भाग पाता था, ठीक है। अगेन हम पास्ट की बात कर रहे हैं, रस्सी तोड़ना इसके बस की बात नहीं थी, ठीक है। Could not का प्रयोग करेंगे हम, okay. It could not escape by breaking the rope. Break यानी तोड़कर और एस्केप का अर्थ होता है भाग जाना या फिर बच के निकल जाना, ठीक है। It could not escape by breaking the rope, यह रस्सी तोड़कर नहीं भाग पाता था। इसने रस्सी को तोड़ने के लिए बहुत प्रयास किया। अब ये Sentence है पास्ट इंडेफिनिट का, ठीक है। इसने यानी इट प्रयास किया, ये हमारी Verb है तो सब्जेक्ट के बाद हम Verb लगाएंगे। प्रयास करना को हम बोलते हैं ट्राई, और यहाँ पर हम ट्राई की सेकेंड फॉर्म लगाएंगे tried. It tried a lot, इसने बहुत प्रयास किया रस्सी को तोड़ने के लिए। To break the rope, break यानी तोड़ना, रोप यानी रस्सी। It tried a lot to break the rope, लेकिन बट इसका हर प्रयास विफल रहा। विफल यानी ये फेल हो गया, ठीक है। ये मतलब अपने टास्क को पूरा नहीं कर पाया, ये रस्सी को तोड़ने में सफल नहीं हो पाया, हर प्रयास विफल रहा। Every attempt of it failed. Every attempt, attempt यानी प्रयास करना, ठीक है। एवरी अटेम्प्ट, इसका हर प्रयास विफल रहा। Every attempt of it failed. धीरे धीरे यह बड़ा होता गया। ये वाक्य है पास्ट इंडेफिनिट से। धीरे धीरे की इंग्लिश होती है ग्रेजुअली, ठीक है, ग्रेजुअली, ओके। यह बड़ा होता गया, it grew, ठीक है। ग्रू जो है वो सेकेंड फॉर्म है ग्रो की, और ग्रो का अर्थ होता है बढ़ना, ठीक है। ग्रेजुअली it grew, धीरे धीरे ये बड़ा होता गया। इसे अभी भी लगता है, he still feels, ठीक है, स्टिल यानी अभी भी, he still feels, इसे अभी भी ऐसा लगता है, इसे अभी भी ऐसा महसूस होता है कि दैट इस रस्सी से आज़ाद होना इसके बस की बात नहीं है। He can't get rid of this rope. Get rid of का मतलब होता है मुक्त होना, ठीक है, छुटकारा पाना, मुक्त होना। He can't get rid of this rope, वो इस रस्सी से छुटकारा नहीं पा सकता है, वो इस रस्सी से नहीं छूट सकता है, ठीक है, इससे मुक्त नहीं हो सकता है। इसने रस्सी को तोड़ने का प्रयास नहीं किया। पास्ट इंडेफिनिट से है Sentence, ओके। इसने यानी इट प्रयास नहीं किया, वाक्य में नहीं शब्द आ रहा है, मतलब ये नेगेटिव Sentence है। तो पास्ट इंडेफिनिट नेगेटिव सेंटेंसेस में हम did not का प्रयोग करते हैं सब्जेक्ट के बाद।
It did not attempt to break the rope. ठीक है, ब्रेक यानी तोड़ना, अटेम्प्ट यानी प्रयास करना। इसने रस्सी को तोड़ने का प्रयास नहीं किया। आज, टुडे, यह एक वयस्क बलवान हाथी है। It is an adult strong elephant. Adult यानी वयस्क, स्ट्रॉन्ग यानी मजबूत, बलवान, ताकतवर। It is an adult strong elephant. यह एक वयस्क बलवान हाथी है, लेकिन बट इसने रस्सी से हार मान ली है। It has given up on the rope. ठीक है, it has given up on the rope. Give up का अर्थ होता है हार मान लेना, और ये Sentence है इसने रस्सी से हार मान ली है, ये Sentence है प्रेजेंट परफेक्ट का, जिसमें हम सब्जेक्ट के साथ हैज़ या फिर हैव का यूज़ करते हैं और Verb की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो गिव अप की थर्ड फॉर्म है given up. Okay, it has given up on the rope, इसने रस्सी से हार मान ली है। आदमी यह सुनकर हैरान था। The man यानी आदमी was surprised to hear this. Surprise यानी वो आश्चर्यचकित था, हैरान था, टू here this इसे सुनकर। ठीक है, the man was surprised to hear this. यह जानवर, this animal, किसी भी समय रस्सी को तोड़कर अपने बंधन से मुक्त हो सकता है। वाक्य के अंत में सकता है आ रहा है तो हम कैन का प्रयोग करेंगे। This animal, ये हो गया सब्जेक्ट, फिर can. This animal can break the rope. ये जानवर अपनी रस्सी को तोड़ सकता है और अपने बंधन से मुक्त हो सकता है। And get free of its bondage. Bondage यानी बंधन। और फिर आता है किसी भी समय, एट एनी टाइम, मतलब वो रस्सी को तोड़कर अपने बंधन से मुक्त किसी भी समय हो सकता है। This animal can break the rope and get free of its bondage at any time. But यानी लेकिन, उसने मान लिया है। वाक्य है प्रेजेंट परफेक्ट का। He has believed. Believed यानी इस बात पर यकीन है, उसको भरोसा कर लिया है कि दैट वह ऐसा नहीं कर सकता है। He can not do it. He can not do it. Do यानी करना। He can not do it, वह ऐसा नहीं कर सकता है। इसीलिए यानी देयरफॉर, उसी कमज़ोर रस्सी के सहारे बंधन में है जिससे वह बचपन से बंधता आया है। He is in bondage with the same weak rope since childhood. Since childhood यानी बचपन से, ठीक है। सेम वीक रोप यानी उसी कमज़ोर रस्सी से बंधता आया है।